मैं अपनी इस वीडियो के अंदर कुछ टिप्स और कुछ ट्रिक्स बताऊंगा कि आप कम पैसों के अंदर दुनिया कैसे घूम सकते हैं। और एक गोल्डन टिप जो मैं अभी देने जा रहा हूं, जो बोनस टिप है इसकी, वो ये है कि जब भी आपको ट्रैवल करना हो सबसे पहले आप सर्च करें low cost carriers. Hello and welcome to my channel. My name is Nabeel Asim. I'm a motivational speaker, a corporate professional and a life coach. And yes, I do drive BMW. आज का जो वीडियो का टॉपिक है वो इंतहाई इंटरेस्टिंग है कि दुनिया कैसे घूमे। मैं अपनी इस वीडियो के अंदर कुछ टिप्स और कुछ ट्रिक्स बताऊंगा कि आप कम पैसों के अंदर दुनिया कैसे घूम सकते हैं। देखिए, मैं अपनी वीडियोस के अंदर हमेशा ये बातें बताता हूँ कि आपको दुनिया में कामयाबी के लिए या सक्सेसफुल होने के लिए कुछ चीज़ों की ज़रूरत है। मोटिवेशन चाहिए, पैशन चाहिए, एंथुजियाज्म चाहिए, ऑब्जेक्टिव्स क्लियर होने चाहिए, विजन के ऊपर काम करना चाहिए, वगैरह वगैरह। इसमें से एक और चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट मैं समझता हूँ आगे जाने के लिए ज़रूरी है, वो है एक्सपोजर। एक्सपोजर का क्या मतलब है कि आपने दुनिया घूमनी है, आपने दुनिया का पता होना चाहिए, आपको दुनिया में दूसरे मुल्कों का पता होना चाहिए, वहाँ के लोगों का पता होना चाहिए, वो लोग किस तरह रहते हैं, उनका क्या कल्चर है, उन लोगों का माइंडसेट क्या है, वो कैसे सोचते हैं, दुनिया कैसे सोचती है, इसको कहते हैं एक्सपोजर। आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप एक्सपोजर लें, आप दुनिया में जाएं और दुनिया को देखें, लोगों को देखें, उनका माइंडसेट देखें कि वो कैसे सोचते हैं, वो इकोनॉमीज कैसे चलती हैं, वहाँ पे लोग कैसे काम करते हैं, वहाँ पे लोग कैसे रहते हैं। अब जब भी हम ये बातें करते हैं कि यार हमें कहीं घूमने के लिए जाना है, तो ऑब्वियसली हमारे सोसाइटी के अंदर एक मिथ है और आज उस मिथ को मैं ख़त्म करना चाहता हूँ। और वो मिथ ये है कि यार ये बड़ा एक्सपेंसिव है। हमेशा हम लोग इसीलिए इसके बारे में सोचते ही नहीं हैं कि यार ये बड़ा एक्सपेंसिव है। तो आज मैं कुछ टिप्स आपको ऐसी दूंगा कि आप बहुत कम बजट के अंदर इन कंट्रीज़ को घूम सकते हैं। तो हम जब भी traveling की बात करते हैं तो उसमें चार किस्म के एक्सपेंसेस होते हैं जो मेजर एक्सपेंस होते हैं आपके। उसमें सबसे पहला एक्सपेंस है आपका वीज़ा। अच्छा, वीज़ा जो है आपके टोटल एक्सपेंसेस को अगर देखा जाए पूरे traveling के तो इतना कोई मेजर एक्सपेंस नहीं है, वो एक छोटा सा एक्सपेंस होता है, वन टाइम एक्सपेंस होता है। मैं दुबई की अगर एग्जाम्पल तो दुबई में एक महीने का विजिट वीज़ा जो है वो दो सौ अस्सी तीन सौ दरम में मिल जाता है, विच इज़ इक्वल टू दस हज़ार रुपये पाकिस्तानी रुपये। इसी तरह आप किसी भी और कंट्रीज़ की बात करें तो वहाँ पे वीज़ा कोई इतना एक्सपेंसिव नहीं होता, चार सौ दरम, पाँच सौ दरम, मतलब पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार वीज़े की बस ये रेंज होती है। इस रेंज में आपको एक महीने का विजिट वीज़ा आराम से मिल जाता है। आपका दूसरा मेजर एक्सपेंस जो होता है वो होता है एयर फेयर, जो टिकट्स होते हैं। अच्छा, अब टिकट्स क्या है, इसमें मैं दो आपको टिप्स बताऊंगा। टिप नंबर वन ये है कि पहली बात, जब भी आप टिकट बुक करें आप कोशिश करें कि आप ऑफ सीजन में बुक करें, क्योंकि जब हाई सीजन में आप बुक करेंगे तो उस टाइम पे फेयर जो है वो डबल हुए हुए होते हैं। लाइक फॉर एग्जांपल, अगर आप किसी ऐसे टाइम पे बुक करें जब स्कूल की छुट्टियां हैं या हॉलीडेज़ आ रहे हैं, अगर आप ऐसी या अगर आप वीकेंड पे बुक कर रहे हैं तो वो हमेशा एक्सपेंसिव होंगे। आप हमेशा कोशिश करें कि आप ट्रैवल करें मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे, थर्सडे, बीच के दिन पे ट्रैवल करें, जिस टाइम पे टिकट हमेशा आपको सस्ते मिलेंगे, और आप ऑफ सीजन में ट्रैवल करें, विच इज़ कि जैसे जून जुलाई की छुट्टियाँ होती हैं उसमें ट्रैवल ना करें, दिसंबर में चूँकि क्रिसमस होती है और लोगों की विंटर वेकेशन होती हैं स्कूल्स की, उसमें ट्रैवल ना करें, किसी भी दूसरे टाइम पर ट्रैवल करें तो आपको टिकट्स फिफ्टी सिक्सटी परसेंट ऑफ मिलेंगे।
इसके अलावा आप जितनी भी ये एयरलाइंस हैं, इनके जो ऑफर्स आती हैं आप उनको सब्सक्राइब कर लें। इनकी बहुत ऑफर्स आई हुई होती हैं, कभी ट्वेंटी परसेंट ऑफ, कभी थर्टी परसेंट ऑफ, कभी चिल्ड्रन फ्री कर देते हैं। इन ऑफर्स को आप सब्सक्राइब करें तो आपको इन ये ऑफर्स मिलनी शुरू हो जाएंगी। तीसरी टिप ये है कि आप अपना टिकट्स और अपनी जो इनफैक्ट अपनी जो traveling है वो काफ़ी एडवांस में प्लान करें। अगर आप दो से तीन महीने पहले इन चीज़ों को ऑलरेडी प्लान कर लेंगे तो आपको टिकट्स, और अगर तीन महीने पहले आप टिकट्स बुक करेंगे तो वो टिकट आपको काफ़ी अच्छे रेट्स में मिल जाएंगे। और एक गोल्डन टिप जो मैं अभी देने जा रहा हूँ, जो बोनस टिप है इसकी, वो ये है कि जब भी आपको ट्रैवल करना हो सबसे पहले आप सर्च करें लो कॉस्ट कैरियर्स। हमारे यहाँ पे बहुत सारे लो कॉस्ट कॉस्ट कैरियर्स होते हैं, हर कंट्री के अंदर होते हैं, जो थोड़े से चीप रेट में आपको टिकट्स दे देते हैं। मैं अगर दुबई की बात करूं तो उस पर फ्लाई दुबई के रेट आपको काफ़ी कॉम्पिटिटिव रेट्स में मिल जाते हैं। और मैं एक और एयरलाइन की बात करूंगा जो मैं अभी रिसेंट टाइम्स में पता चला है, विज़ एयर के नाम से एक एयरलाइन है जिसकी दुबई से भी ऑपरेट होती हैं फ़्लाइट्स, यूरोप में काफ़ी जगहों पे जाती हैं और वो अबू धाबी से भी जाती हैं, लेकिन उनके रेट्स जो हैं वो हैरान अंगेज़ तौर पे बहुत ही ज़्यादा चीप है। इनफैक्ट वो एथेंस जाती है, मतलब ग्रीस जाती है, इटली जाती है, रोमेनिया जाती है, हंगरी जाती है, बल्गेरिया जाती है, बहुत सारी कंट्रीज़ में जाती है, उनके रे-, उनके रेट्स बहुत ज़्यादा कम है। तो जब भी आपको traveling करनी है, because obviously हम यहाँ पे बात कर रहे हैं लो कॉस्ट traveling की, तो जब भी आपको traveling करनी हो और टिकट्स बुक करना हो तो आप कोशिश करें कि लो कॉस्ट कैरियर्स करके सर्च करके सर्च करें ताकि आपको उसमें अच्छे रेट्स आ जाएं। इसके अलावा एक और टिप ये मैं दूंगा टिकट्स बुक करने के लिए कि कुछ वेबसाइट्स ऐसी हैं जैसे क्लियर ट्रिप डॉट ए ई हो गया, बुकिंग डॉट कॉम हो गया, आप कुछ इस तरह की वेबसाइट्स होंगी, स्काई स्कैनर डॉट कॉम हो गई, ये वाली ऐसी वेबसाइट्स हैं जो आपको डिफरेंट ऑप्शंस देती हैं, स्टॉप ओवर के साथ भी आपको ऑप्शंस देती हैं। हमारा ऑब्जेक्टिव यहाँ पे यह है कि हम कोई चीप या लो कॉस्ट टिकट्स हम सर्च कर रहे हैं तो उसके अंदर आपको ये ऑप्शंस मदद करेंगे आपको लो कॉस्ट टिकट लेने के लिए। अच्छा, टिकट के बाद जो है जो तीसरा आपका मेजर एक्सपेंस होता है वो होता है आपका होटल स्टे, ठीक है। अच्छा, होटल स्टे के अंदर आपके पास दो तीन ऑप्शंस हैं। नंबर एक, वही वाली बात कि आप जितना पहले बुक करेंगे उतना आपको वो चीज़ सस्ती मिलेगी आपको। तो हमेशा से जैसे मैंने बोला कि traveling को दो से तीन महीने पहले आप एडवांस में आप प्लान करें ताकि आपको रेट्स बहुत अच्छे मिलें। सेकंड टिप ये है कि कुछ वेबसाइट हैं जिस पे अगर हम बुक करते हैं या उनको सब्सक्राइब करते हैं तो हमें fifteen, twenty, twenty five percent का डिस्काउंट भी मिलता है और उन वेबसाइट्स के ऊपर हमेशा कुछ ना कुछ ऑफर्स आई हुई होती हैं कुछ पर्टिकुलर होटल्स के ऊपर, like for example hotel dot com हो गई, बुकिंग डॉट कॉम हो गई, एक और अच्छी वेबसाइट बता रहा हूँ जो बहुत कम लोगों को पता है, अगोडा डॉट कॉम हो गई। ये कुछ वेबसाइट्स ऐसी हैं। इसके अलावा भी बहुत सारी वेबसाइट्स होंगी फॉर श्योर जो आपको बहुत कम रेट्स के अंदर बहुत अच्छा आपको जो है वो थ्री स्टार फोर स्टार आपको होटल मिल जाएंगे और अगर आप पहले करेंगे बुकिंग तो आपको बहुत ही अच्छे रेट मिल जाएंगे। इसके अलावा एक चीज़ होती है होटल अपार्टमेंट। वो होटल अपार्टमेंट क्या होता है कि वो two star three star type का एक एक होटल होता है, लेकिन वो उसके अंदर वो एक अपार्टमेंट स्टाइल में बना हुआ होता है। लेकिन आपको तो traveling करनी है जाके। जनरली जब हम traveling के लिए जाते हैं हम सारा दिन घूमते हैं और रात में आके हम होटल में आके स्टे करते हैं। तो उसके लिए होटल अपार्टमेंट्स का ऑप्शन भी ज़रूर चेक करें, वो काफ़ी चीप रेट पे आपको मिल जाता है और सारी फैसिलिटीज़ वहाँ पे अवेलेबल होती हैं। इसके अलावा इसमें जो गोल्डन टिप मैं दे रहा हूँ, इसमें गोल्डन टिप ये है कि एयरबीएनबी, ऑब्वियसली आपने सिर्फ नाम सुना होगा, बहुत सारे लोगों ने तो सुना भी नहीं होगा। एयरबीएनबी दुनिया की सबसे बड़ी रियल एस्टेट मैं इसको कहता हूँ कि एयरबीएनबी क्या चीज़ है, मैं जल्दी से एक्सप्लेन कर देता हूँ कि एयरबीएनबी है जिन लोगों के अपने घर हैं और उनके पास कोई एक रूम खाली होता है या उनके पास कोई अपार्टमेंट खाली होता है या कोई बैंगलो फ्री पड़ा हुआ होता है, तो वो आपको एयरबीएनबी पे स्पेस देते हैं रहने के लिए। और एयरबीएनबी पूरी दुनिया की प्रॉपर्टीज़ हैं और चीप से चीप से लेकर मोस्ट एक्सपेंसिव प्रॉपर्टीज़ में भी हैं। तो एयरबीएनबी पे आपको ये फ़ायदा हो जाता है कि आपको एक अच्छे बहुत ही कम रेट पे आपको एक अच्छी चीज़ मिल जाती है और आप आराम से अपना स्टे कर सकते हैं। फोर्थ चीज़ जो है वो है आपका फूड। फूड का कभी भी कोई इशू नहीं होता। फूड आपको कोई इतना खास एक्सपेंसिव नहीं मिलता, फूड उन कंट्रीज़ में भी इतना एक्सपेंसिव नहीं है। और सेकेंडली ये है कि आप यहाँ से पैकेज फूड जो है वो आप लेके जा सकते हैं। तो वो आपका हम दस दिन जा रहे हैं, बारह दिन जा रहे हैं, जितने भी दिनों के लिए आप जा रहे हैं वो आप पैकेज फूड लेके चले जाएँ, यहीं से लेके चले जाएँ, तो वो आपका कोई एक्सपेंसिव नहीं हो पड़ेगा आपको। आज ये सारी टिप्स आपको देने का मेरा क्या मकसद है, ये सारी बातें आपको बताने का मेरा मकसद ये है कि मैं आपको इनकरेज कर रहा हूँ कि आप लोग ट्रैवल करें, आप लोग पाकिस्तान से निकलें, इंडिया से निकलें, जहाँ भी आप रहते हैं उन कंट्रीज से निकलें, आप लोग आगे जाएं, आप लोग दुनिया देखें, आपको बहुत एक्सपोजर मिलेगा इन चीज़ों से। इजिप्ट जाएँ, जाके पिरामिड्स देखें, कीनिया जाएँ, वहाँ की डेजर्ट सफारी देखें, मलेशिया इंडोनेशिया जाएँ, वहाँ के सी साइड देखें, वहाँ के रिजॉर्ट्स देखें। ये बहुत ज़बरदस्त एक्सपोजर्स होते हैं आपके और आपको भी खुद भी अच्छा लगता है, खुद भी मज़ा आता है कि आप एक नई जगह पे जाते हैं।